दोस्तो स्वागत हैं, आपका फिर से एक बार हमारे चैनल पर दोस्तो आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत अधिक महत्वपून बात बताने वाले हैं, ये ज्यानवर्धक जानकारियां आपको किताबों में देखने को नहीं मिलेगा, तो वीडियो को शुरू करते हैं, इ 99% लोग नवरातरी में करते हैं, ये बड़ी गलतियां, आप न करें, इसे ध्यानपूर्वक सुनो नवरातरी के नौ दिनों में क्या करें, क्या न करें, काम की बाते नौ दिन माता भगवती को अपराजिता का फूल अर्पित कर बाधाओं को दूर करने की प्रार्थना करें आईए जाने इन नौ दिनों में क्या करें, क्या न करें आप नवरातरी का वरत रखने में असमर्थ हैं, तो भी आपको नौ दिनों तक अपने खान पान पर विशेश नियंत्रण रखना चाहिए मास मचली मदिरा, लहसुन और प्यास का उप्योग कतई न करें सात्विक आहार ही ग्रहन करें इन दिनों कोरोना वाइरस का प्रकोप चर रहा है, ऐसे में आहार की शुधता का विशेश ख्याल रखें मा शक्ति स्वयं एक नारी हैं, इसलिए सदा नारी का सम्मान करें देवी पुराण में उल्लेखित है की मा भगवती उनही की पूजा अर्चना स्विकार करती है, जो नारी का पूरा आदर सम्मान करते हैं जो नारी की इज़द करते हैं, मा लक्ष्मी उनसे सदा प्रसंन रहती है मा भगवती उसी पूजा को स्वीकारती हैं, जो शांती, श्रध्धा एवं प्रेम के साथ की जाए नवरात्री के पूरे दिन घर में शांती का वातावर्ण बना कर रखें हर किसी के साथ प्रेम एवन सद्भाव का व्यवहार करें तभी घर में लक्ष्मी का वास होता है नवरात्री के दिनों में घर में कलह ग्वेश और किसी का अपमान किये जाने पर घर में अशान्ती रहती है और बरकत नहीं होती इस नवरात्री में स्वच्छता का विशेश रखा जाता है नौ दिनों तक सूर्योदय के साथ ही स्नान कर स्वच्छ वस्त्र पहनना चाहिए नवरात्री के एक दिन पहले से किचन और मंदिर की अच्छे से सफाई करनी चाहिए मंदिर में नए वस्त्र प्रयोग में लाएं काले रंग के परिधान नहीं पहने और ना ही चमडे का बेट पहने इन नौ दिनों तक बाल, दाढ़ी और नाखून भी नहीं कटवाने चाहिए नवरात्री के दिन्मूग और बेबस पशू पक्षियों को परिशान नहीं करना चाहिए इनके लिए दाना पाने की विवस्था करें गौर तलब है कि मा दुरगा का वाहन भी एक पशू है तंत्र मंत्र अक्सर गलत मकस्दों के लिए किया जाता है ऐसे लोगों से दूरी बना कर रखना चाहिए अगर आपने घर में नवरात्री के उपलक्ष में कलश की स्थापना की है तो यह मान लीजिए कि आपने देवी को घर पर आमंत्रित किया हुआ है अत्र दोनों समय उनकी पूजा आरती और नैविध्य चड़ाना न भूले साथ ही घर में पूरे नौ दिन में एक पल के लिए भी ताला नहीं लगाएं इसके अलावा बिस्तर पर नहीं सोकर जमीन पर सोना चाहिए घर आय अतिथी अत्वा भिखारी का अपमान न करें नवरात्री का उपवास रखते हैं तो घर आय अतिथी से लेकर भिखारी तक का किसी का भी अपमान करने से बचें बलकि उन्हें आदर के साथ भोजन कराकर ही विदा करें इससे मा भगवती प्रसन्न होती हैं दिन के वक्त सोकर समय गुजारने से बहतर है इश्वर पाठ करें प्रातस नान ध्यान कर अडोस पडोस के साथ बैठकर कीर्तन रामायन पाठ इत्यादी करें आप चाहे तो दुर्गा सब्तश्टी का पाठ भी कर सकते हैं अगर आपने नौ दिन का उपवास रखा है तो पत्नी से दूरी बना कर रखें ब्रहमचर्य का पालन करें मा भगवती की पूजा अर्चना शुद्ध एवं पवित्र मन से करें दोनों वक्त पूजा अवश्य करें नवरात्री में देवी मा को प्रसंद करना है तो इन तेरह कामों से बच कर रहें भूल कर भी न करें यह बड़ी गलतिया नवरात्री में अगर अखंड जोती जला रहे हैं तो इन दिनों घर खाली छोड़ कर नहीं जाएं दो नौ दिनों तक नाखून नहीं काटने चाहिए तीन वरत रखने वालों को दाढ़ी मूच और बाल नहीं कटवाने चाहिए चार खाने में प्यास, लहसुन और नौन वेज न खाएं पांच नौ दिन का वरत रखने वालों को गंदे और बिना धुले कपड़े नहीं पहनने चाहिए छे वरत रखने वाले लोगों को बेल्ट, चपल जूते, बैग जैसी चमडे की चीजों का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए साथ वरत रखने वालों को नौ दिन तक नीमबू नहीं काटना चाहिए आठ वरत में नौ दिनों तक खाने में अनाज और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए नौ विश्नुपुरान के अनुसार नवरात्री वरत के समय दिन में सोना निशेद है दस फलाहार एक ही जगहे पर बैठ कर ग्रहन करें ग्यारा चालिसा मंत्र या सब्तश्ती पढ़ रहे हैं तो पढ़ते हुए बीच में दूसरी बात बोलने या उठने की गलती कतई ना करें इससे पाठ का फल नकारात्मक शक्तियां ले जाती हैं बारा शारिरिक संबंध बनाने से वरत का फल नहीं मिलता है तेरा कई लोग भूख मिटाने के लिए तंबाकू चबाते हैं यह गलती वरत के दौरान बिलकुल ना करें व्यसन से वरत खंडित होता है दोस्तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताईए मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही ज्यानवर्धक जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें